असलाम लेकुम एवरिवन, वेलकम तो माई चानल फाइज अवसीम आज हम वेब डिजाइनिंग में सीखेंगे कि कैसे आप CSS with ID Attribute को यूज करते हो CSS with ID Attribute है क्या? पहले आप यह देख लेते हैं उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली दफार हमारे चानल पर आए हैं तो आप हमारे चानल फाइसवसीम को सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर आपको web designing से related और software engineering से related different videos देखने को मिलती रहती है तो आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि CSS with ID Attribute actually में है क्या? यहां पर मैंने अपने पास HTML की index file open की है आप यहां पर देख रहे हैं मेरे पास एक heading 1 का tag है यहां पर एक मेरे पास P tag है ठीक है अब मैंने यहां पर अगर मैं आपको CSS की file दिखाओं तो यहां पर मैंने इसको फिलाल में heading tag की styling को remove कर देती हूं ठीक है सिर्फ और सिर्फ पी टैग की अगर मैं आपको styling दिखाओं तो यहां पर मैंने P tag को coloring दी है font family दी है और साथ में font का size दिया है ठीक है for example अगर मेरे HTML file के अंदर एक P tag नहीं बलके दो P tag है किस तरह से बिलकुल इस तरह से ठीक है मैं चाहती हूं के this is my paragraph इसको में color दूँ different और this यह जो में पास second P tag है जिसमें मैं लिखा I am different इसको मैं चाहती हूं different coloring दूँ different heading दूँ different size दूँ तो वह किस तरह से possible होगा फिल्हाल यहां पर जो मैंने ID दी है इसको मैं करती हूं यहां से remove ताके मैं आपको प्रॉपर्ली समझा सको फिल्हाल तो हम इसको यहां से cut कर देते हैं ठीक है अगर आप यहां पर देखने हैं यह में मेरे पास दो P tag this is my paragraph this is I am different अब मैंने यहां पर styling दी है P tag मैं ठीक है मैंने P color दे दिया rat font family courier और font size 160 इसको save कर के पहले हम result देखते हैं कैसा आता है और फिर मैं आपको बताती हूं कि sorry CSS with ID का क्या मकसद होता है हम इसको करते हैं से save और मैं browser पर चलका इसको refresh करते हूं ठीक है जैसे मैंने इसको refresh किया तो आप देख सकते हैं यहां पर मेरे पास जो paragraph है I am different और this is my paragraph यह इन दोनों की जो formatting है वो बिलकुल same है इसका size भी same है इसकी coloring भी same है और इसका सब कुछ same है लेकिन for example मैं चाहती हूं कि I am different जो है इसका color मैं blue हूं इसके लावा इसका जो size है वो मैं थोड़ा increase करूं तो वो मैं कैसे करूंगी अब coaching की तरफ अगर मैं आपको दिखा हूं तो देखो यह भी हमारे पास p tag है यह भी हमारे पास p tag है जब मैं इसकी styling दे रही हूं तो उसको पता नहीं चल पारा कि मैं कौन से p tag को दे रही हूं तो उसके लिए आप ID किस तरब से देते हैं यहाँ पर आप देख सकते है p id is equals to p01 इसका मतलब कि अब जो है मेरे पास यह वाला p tag थोड़ा डिफरेंट हो चुका है कैसे इसको सेफ करते हैं और हम ब्राउसर को चल के refresh करें तो अब जो हमने p की styling दीती वह सिर्फ और सिफ this is my paragraph वाली वाले p tag क्यों पर आएगी इसको मैं refresh कर रही हूं तो अभी भी ह मैं पास result same ही दिखा रहा है वजह यह है कि हमने यहाँ पर सिफ और सिफ पी दिया है अगर मैं चाह रही हूं कि मैं इस वाले p tag की जिस पर मैंने id p01 दिया है इसकी मैं formatting चेंज करूं तो उसके लिए मुझे उसको id भी बतानी पड़ेगी कि इस p tag की id different होनी चाहिए तो आप आप वो किस तहां से देंगे styling उसकी उसकी styling आप बिल्कुल इस तहां से देंगे आप देख सकते हैं यहां पर मैंने hashtag p01 लिखा है इसका मतलब यह है कि मैं इस वाली id को यूज कर रही हूं और उसका color में blue चाह रही हूं जबके पहले वाले p tag मेरे पास color red था इसको हम करते ह यहां से save अब अपना browser चलके refresh करते हैं और जैसे मैंने इसको refresh कि आप देख रहे हैं इसका color में पास change हो चुका है similarly आप चाहे तो इसकी font family और इसका size भी change कर सकते हैं जैसे कि इसको मैंने यहां से control C किया है और यहां पर मैं इसको control V करती हूं इसका जो हमाई पास family है वो मै change कर देती हूं ठीक है और यह चले font family अभी हम इस वक्त नहीं देते हैं इसका मैं सिफ size आपको change कर के दिखाती हूं यह भी हमाई पास 160% है इसको मैंने 300% दे दिया अब मैं इसको save करती हूं आपको browser refresh कर के दिखाती हूं कि हमाई पास किस तरह से size में भी difference आ गया तो actually मैं य इसी website बना रहे हो जहां पर आपने बहुत सारे पी टाइक्स उसकी है लेकिन यह बहुत सारी heading उसकी है लेकिन अब आप चाहरे हो कि मैं हर heading को different formatting दूँ तो उसके लिए आप जो हो ID लगाते हो तो यह थी आज की हमारी वीडियो मीट करती हूं आपको clear हो गई होगी